नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। देखिए आज हम डिस्कस करेंगे 5-6 दिसंबर का the Hindu newspaper और PIB that is press information bureau का इंपॉर्टेंट current affairs. तो लीजिए गाइस स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे PIB की। तो देखिए इंटरनेशनल चीता डे और वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन डे को सेलिब्रेट किया जाता है नेशनल जूलॉजिकल पार्क के वहां पे। तो देखिए बिल्कुल बेसिक आपको पता होना चाहिए कि इंटरनेशनल चीता डे और वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन दिवस जो मनाया जाता है वो बिल्कुल 4 दिसंबर को मनाया जाता है। और इसे जो सेलिब्रेट किया गया इसमें बिल्कुल कोलाबोरेशन है सेंट्रल जू अथॉरिटी का। तो सेंट्रल जू अथॉरिटी के बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, इसे सेटअप किया गया 1992 में to take care of Indian zoos and conserve करने के लिए कंट्री की रिच बायोडाइवर्सिटी को। दूसरा देखिए सेंट्रल जू अथॉरिटी बिल्कुल ministry of environment and forest climate change के अंडर में आता है और इसे क्रिएट किया गया था section 38 capital A of the wild life protection act 1972। देखिए आपको ये पता होना चाहिए कि सेंट्रल जू अथॉरिटी को क्रिएट किया गया था वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के तहत, ये पता होना चाहिए क्योंकि आजकल पूछी जाती हैं ऐसी चीज़ें कि कौन से क्या एक्ट से इस बॉडी को बनाया गया, कब बनाया गया, इसका मेनली मोटिव क्या कुछ है। और ये जो लाइनें जो भी डेफिनेशन यहाँ पे देखने को आपको मिलेगी बिल्कुल इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ से हम लोग लेते हैं, कहीं ऐसा नहीं है इधर उधर का किसी का उठा लिया, ऐसा नहीं है बिल्कुल भी, आपको बिल्कुल ऑथेंटिक जानकारी मिलेगी यहाँ पे। दूसरा देखिए मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने ऑर्गेनाइज किया डार्क रूम, ठीक है, लेटर राइटिंग कार्निवल। कार्निवल का मतलब कोई भी फेस्टिवल वेस्टिवल होता है जिसमें डांस म्यूजिक मतलब आनंद लिया जाता है, तो बिल्कुल मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने ऑर्गेनाइज किया है dark room the letter writing carnival in association with department of post के साथ मिलकर। आप देखिए कई बार एग्जाम में मिल सकता है कि यार डार्क रूम चर्चा में था, ये कौन सा क्या मंत्रालय ने ऑर्गेनाइज किया, किससे संबंधित है, तो ये आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। दूसरा देखिए the first Sherpa meeting of India G20 presidency कहाँ पे स्टार्ट होती है, कहाँ क्या होती है, बिल्कुल पता होना चाहिए, बिल्कुल 100% पूछे जाने की संभावना आने वाले एग्जाम्स में। तो ये उदयपुर राजस्थान के यहाँ पे बिल्कुल स्टार्ट की जाती है। दूसरा देखिए यहाँ पे हम लोग बात करेंगे अब मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के बारे में, चर्चा में रहता है और बिल्कुल इकोनॉमी का बेसिक्स जो होते हैं इकोनॉमी के उसमें बिल्कुल ये आता है और करंट अफेयर का भी बहुत बड़ा पार्ट है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के बारे में बेसिक चीज़ें बात करें कि भाई इसका काम क्या है, तो देखिए पहली बात अगर हम बात करें responsible for fixing the benchmark interest rate in India, ठीक है, ये रेस्पॉन्सिबल है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के बारे में बात करें, बिल्कुल 6 मेंबर की ये मॉनेटरी पॉलिसी जो कमेटी है ये है। और section 45 ZB of the amended RBI act 1934 provide a empowered 6 member monetary policy committee. अब देखिए कई बार पूछ लेते हैं कि भाई कौन से क्या एक्ट से कौन से क्या ईयर में इसको बनाया गया, तो आपको पता होना चाहिए 2016 में इसको एस्टैब्लिश किया गया, बनाया गया था। और इसकी जो मीटिंग है हेल्ड होनी चाहिए एटलीस्ट 4 टाइम्स ए ईयर, ठीक है। और इसकी जो मीटिंग होने के लिए जो क्योरम जिसे हम कहते हैं for the meeting of monetary policy, उसमें 4 मेंबर का होना बहुत जरूरी है, तब इसकी मीटिंग होगी वरना नहीं होगी। और देखिए Once every 6 month RBI publish करता है एक डॉक्यूमेंट जिसका नाम है मॉनेटरी पॉलिसी रिपोर्ट, ये भी पता होना चाहिए। इसमें 6 जो मेंबर होते हैं उनमें 3 ऑफिशियल होते हैं आरबीआई से और 3 एक्सटर्नल मेंबर्स होते हैं, नॉमिनेट करे जाते हैं भारत सरकार के द्वारा। बेसिक इन्फॉर्मेशन बिल्कुल आपको पता होना चाहिए, ठीक है गाइज। उसके बाद में गाइज देखिए इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन भी बिल्कुल चर्चा में है, तो आपको इसके बारे में भी पता होना चाहिए कि ये क्या कुछ है। ये यूनाइटेड नेशन की बिल्कुल एजेंसी है और इसका मेनली मैंडेट है to advance social and economic justice by setting international labour standards के ऊपर बात करता है मेनली ये। और इसे फाउंड किया गया था 1919 में under League of Nation, the first and oldest specialised agency है यूनाइटेड नेशन की। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। और इसे नोबेल पीस प्राइज से भी सम्मानित किया गया था 1969 में। अब इसी के साथ देखिए गाइज, अगर आपका कोई भी सजेशन, कोई सुझाव है, आप बिल्कुल नीचे कमेंट कर सकते हैं या आप हमें मेल कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट Instagram पे the Hindu PIB note search करके वहां से भी जुड़ सकते हैं। मिलेंगे एक नए वीडियो लेक्चर के साथ, तब तक के लिए have a awesome day.